सो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके मोबाइल पर Android system web view disable हो चुका है और आप उसे इनेबल करने की कोशिश कर रहे हैं और कर नहीं पा रहे, तो गाइज इस वीडियो में आपको कुछ स्टेप्स बताने वाला हूं जिनको फॉलो करके आप इसे सॉल्व कर पाएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गाइज, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो पर भी लाइक कर दीजिए। देखिए गाइज, चलते हैं प्ले स्टोर पर और आपको दिखाते हैं Android system webview. यहाँ पर गाइज देखिए, प्ले स्टोर पर आप जैसे ही सर्च करते हैं तो आपके सामने ये लिखा आता है Android system web view disable. तो गाइज होता क्या है, Android system webview हर डिवाइस के अंदर प्री इंस्टॉल्ड होता है गाइज। ये गूगल क्रोम का ही प्रोडक्ट है। इससे क्या होता है, अगर हमारे डिवाइस में कोई भी बग वगैरह आ जाता है तो ये उसको फिक्स कर देता है। ये इनेबल होना ज़रूरी है। और गाइज इसका एक फ़ायदा ये भी है, कोई थर्ड पार्टी ऐप्स के अंदर अगर हम किसी लिंक को ओपन करते हैं तो ये हमें जो स्टेबल जो ब्राउज़र होता है ये उसी ऐप के अंदर खोलने में हमारी मदद करता है। देखिए गाइज, इसको आप किस प्रकार इनेबल करेंगे, क्योंकि ये एक फ़ायदेमंद टूल है, तो आज मैं इसी की सेटिंग आपको बताने वाला हूँ। देखिए आपको जाना है सेटिंग के अंदर। सेटिंग पर जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पर एक ऑप्शन ढूंढ लेना है एडिशनल सेटिंग का। देखिए गाइज, एडिशनल सेटिंग पर हम क्लिक कर लेते हैं तो हमें यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डेवलपर ऑप्शन, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर क्लिक कर लेने के बाद गाइज यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं WebView इम्प्लीमेंटेशन। देखिए यहाँ पर हम आ जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, क्रोम और Android system web view. Web view पर हम यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं, लेकिन गाइज यहाँ से यह वर्क नहीं कर रहा। यहाँ से भी इसको इनेबल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे मोबाइल में यह वर्क नहीं कर रहा। तो हमें जाना है बैक। बैक जाने के बाद गाइज हमें जाना है दोबारा से प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाने के बाद गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पर टाइप कर लेना है Android secret setting. Android secret setting होने के बाद गाइज आपको ये जो ऊपर दिख रही है हिडन सेटिंग फॉर एंड्रॉयड, इसको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर लेने के बाद गाइज देखिए आपको करना है इसको ओपन। यहाँ पर ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है मैनेज ऐप्स। तो गाइस देखिए हमारे सामने कुछ ये तीन ऑप्शन आ जाते हैं, आपको सबसे ऊपर वाले पर सिलेक्ट कर लेना है। ये सिलेक्ट कर लेने के बाद आप डायरेक्ट आ जाते हो ऐप इन्फो के अंदर। यहाँ पर आपको कुछ सेकंड के लिए वेट करना है, तब आपके सामने कुछ इस प्रकार से ये ऐप्स की एक लंबी लिस्ट खुल जाएगी। यहाँ पर गाइज मैं आपको एक बात और बता दूं, अगर आप एंड्रॉयड का ओरियो या फिर नोगट वर्जन यूज कर रहे हैं तो ये डिफ़ॉल्ट रूप से आपके मोबाइल में डिजेबल ही रहेगा, या फिर आप इससे नीचे वाला वर्जन यूज कर रहे हैं तो ये आपके मोबाइल में इनेबल ही रहेगा।
यहाँ पर आ जाने के बाद गाइज यहाँ पर आपको सर्च करना है गूगल क्रोम। क्रोम पर आपको टैप कर देना है और यहाँ से एक बार डिजेबल पर क्लिक कर देना है। गूगल क्रोम को डिजेबल कर देने के बाद गाइज आपको आ जाना है बैक। बैक आ जाने के बाद गाइज आपको ओपन कर लेना अपना प्ले स्टोर। प्ले स्टोर पर आ जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है Android system webview. यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, तो आप इसे अपडेट कर सकते हैं। तो गाइज जैसे ही मैंने गूगल क्रोम को डिसेबल किया था तो ऑटोमेटिकली जो हमारा स्क्रीन रिकॉर्डर था वो बंद हो गया था, जिसकी ओर मैंने ध्यान नहीं दिया और मैंने अपने Android system webview को यहाँ पर अपडेट कर लिया है। तो गाइज आप देख सकते हैं जहाँ पर पहले आप डिसेबल देख सकते थे, यहाँ पर अब इंस्टॉल्ड का ऑप्शन आ चुका है। तो गाइज हमारा ये जो Android system webview है यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है। तो गाइज अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, till then bye bye friends.